क्या आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं? बालों की ग्रोथ नहीं होती है और बाल बहुत ही बेजान है, बाल दो मुँहे भी होते जा रहे हैं। बस यही प्रॉब्लम है ना, और भी कुछ प्रॉब्लम है तो सोच लीजिए, क्योंकि ये जो रेमेडी है ना आपके बालों से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम का समाधान है। तो यहाँ पर आपको इस रेमेडी के लिए कुछ खर्च भी नहीं करना। जो चीज़ आप वेस्ट समझकर फेंक देते हैं ना, उसी चीज़ का इस्तेमाल करते हुए आज हम अपने बालों से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म करेंगे और बालों को लंबा, काला, घना, सिल्की, शाइनी बनाएंगे। साथ ही जो दो मुँहे बालों की समस्या है ना, उसे भी दूर करेंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर लिया है प्याज। प्याज का इस्तेमाल तो हम सभी अपने घर में खाना बनाने में करते ही हैं और ये जो इसके छिलके निकलते हैं इन्हें हम फेंक देते हैं, लेकिन अब आपको प्याज के छिलके नहीं फेंकने हैं। अब जब भी आप घर में प्याज काटें ना तो इसके छिलकों को अलग डब्बे में डालते जाएं। तो इस तरीके से आप सात आठ दिन के छिलकों को इकट्ठा कर लें। उसके बाद आप इन्हें डालें एक लोहे की कढ़ाई के अंदर। ध्यान रखें, बर्तन लोहे का लेंगे तो बालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे आपको भरपूर आयरन मिलेगा। अब आप इसमें डाल दें पानी। तो यहाँ पर लगभग दो ग्लास मैंने इसमें पानी डाल दिया। अब ये मैंने लिए हैं कड़ी पत्ते, जिन्हें मीठा नीम भी बोला जाता है। ये जो कड़ी पत्ते होते हैं आपके बालों के लिए वरदान होते हैं। कड़ी पत्ते के इस्तेमाल से बाल काले, लंबे, घने हो जाते हैं, बालों का झड़ना रुक जाता है। तो यहाँ पच्चीस तीस के करीब आप इसमें कड़ी पत्ते डाल दें। अब ये जो प्याज के छिलके हैं और कड़ी पत्ते हैं उन्हें मीडियम हाई फ्लेम पर पानी में उबलने दें। प्याज में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं कि ये आपके बालों को मजबूती प्रदान करता है। प्याज के छिलकों में भी वही गुण पाए जाते हैं जो प्याज के अंदर पाए जाते हैं। तो छिलकों को फेंके नहीं, इस तरीके से इनका इस्तेमाल अपने बालों के लिए करें, जिससे आपके बाल काले, लंबे, घने हो जाएंगे, मजबूत हो जाएंगे, बालों को शाइन प्राप्त होगी, साथ ही साथ आपके बालों का झड़ना बिल्कुल रुक जाएगा। तो देखिए, उबलते उबलते आप देख सकते हैं पानी का कलर कितना चेंज हो गया है। तो पानी में एक बड़ा उबाल आने के बाद आप गैस का फ्लेम लो कर देंगे और धीमी धीमी आंच पर इसे लगभग आधा होने तक आपको पकाना है। इससे क्या होगा, ये जो प्याज के छिलके डाले हैं और कड़ी पत्ते डाले हैं, इनकी सारी प्रॉपर्टीज़ इस पानी में आ जाएंगी और आपके बालों के लिए ये एक मैजिकल वाटर बनकर हो जाएगा तैयार। तो यहाँ पर देखिए, पानी अच्छी तरह उबल गया है, आधा रह गया है। बस इस स्टेज पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और अब इसे पूरी तरीके से ठंडा होने दें। तो यहाँ पर ये पानी जब ठंडा हो जाएगा तब आपको इसे छान लेना है। कड़ी पत्ते तो बालों के लिए इतने फ़ायदेमंद होते हैं कि अगर आप खाली पेट चार पांच कड़ी पत्ते डेली खाते हैं ना, तो बाल बहुत ही बढ़िया काले बने रहते हैं, बालों का झड़ना टूटना बिल्कुल रुक जाता है, बालों को मजबूती मिलती है। अब आप इसमें बालों में बहुत ही अच्छी शाइन लाने के लिए दो विटामिन ई के कैप्सूल ऐड करेंगे।
ये इजीली आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाते हैं, ये आप इसमें डाल दें। अगर आप विटामिन ई के कैप्सूल नहीं डालना चाहते तो आप इसमें थोड़ा सा कैस्टर ऑयल डाल सकते हैं, लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब। अब यहाँ पर मैं ये विटामिन ई के कैप्सूल डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। अब आपको इसे लगाना कैसे है वो मैं बता देती हूँ। तो देखिए, या तो आप कॉटन बॉल लें और इसमें कॉटन बॉल को डिप कर कर अपने बालों की जड़ों में लगाएं, बहुत अच्छे से बालों की लेंथ पर इस वाटर को लगाएं, या फिर आप इसे किसी स्प्रे बॉटल में फिल कर लीजिए और अपने बालों की पूरी जड़ों में लगाइए, बालों की लेंथ पर लगाइए और इसे पूरे एक से डेढ़ घंटे के लिए बालों में ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद किसी माइल्ड शैम्पू से धोकर आप अपने बालों को साफ़ करें। वीक में एक से दो बार इसे ज़रूर लगाएं, बालों से संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। बाल काले, लंबे, घने, मजबूत हो जाएंगे, बालों का झड़ना टूटना बिल्कुल रुक जाएगा और आपके सिर पर नए बाल उगने लगेंगे। रेमेडी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।